नमस्कार दोस्तों मैं मनेश कमार अखंड वारत के वाज हर्याना के हल चाल और पानिपत क्राइम नियोज में आप लोगों के स्वागत हैं पानिपत सुचिवाले में हम यहां पर मौजूद हैं और आज एक बहुत ही सेंस्टिव मामला है एक मां अपने बच्चों से किस परक ऑघ्से मिलेंगे क्योंकि जब पुलिस से दुखी हो जाता है तो वकीलों के पास दर दर कि ठोकरे खाता है आज इसी प्रकार से एक मामला हमारे सामने आया है और अभी हम उस convene से आब की बात भी क्या हैं और उसके साथ उसकी माता जी है उससे भी हम बात कब की बात है कि अठाइस तारीक की अठाइस तारीक की जी में दवाई लेने के लिए चली गई मेरे पीट पीछ रहा कर बच्चों को लेके चले गए अब मैंने कारव सारा दिन ढूंड के फिर में ने दस इक्यान फोन किया क्या कुछ उपर आव मामला है पूरी बात बता हो बच्चों को लेके चले गए कि तने बच्चे हैं मेरी एक साथ साल की एक तीन साल की साथ आट साल हो गए मेरी पहले भी ऐसा कुछ हुआ है कारण क्या है लड़की मैरी मतलब आपकी लड़की लड़की हो रही है यह यह आपको ऐसा लग रहा है जहां पर जो मुझूदा सरकार है बेटी पजाओ और बेटी पढ़ाओ का नारा लगाती है और वहीं पर जो बीजेपी सरकार है उसने तीन तलाक जो नियम कानून भी हटा दिया था लेकिन जैसे अभी इस महिला का आरोप है कि इसके पती इसक सब्सक्राइब को ढखया तो धमकी देते थे कि या तो कुछ भी बात होती घर में कोई भी है थोड़ा बहुता कहासउनी हो जाती है उस टाइम पर तलाख की बात करते हैं सिकायते यह जो सिकायत है इस सिकायत में आप लूग देख पाएंगे जो उदेश्य व्ता याया है दहेजवा मारपीट का लिखा है जो असली मुद्दा है उस बात पे बाती नहीं की है नहीं सिकायद पर बात की है मतलब मुद्दा भठकाने कोशिच की जा रही है पुलिस में सिकायद दी एपुलिस ने क्या कुछ गया सब्सक्राइब 22 तरक कि दिन नेbnry देखारे में आठाञा करना रहว यह उनकी दरखास में सब्सक्राइब सब्सक्राइब लुए तो यह महीला की तरफ से एक आरोफार जता रहा है पूलिस के उपर ऑभी तक उनकी दरखास पड़ी नहीं है तो उन्होंने फॉन करकर वहीं पर भीज़ दिया किसने वेज़ा से बात हुई है करमचारी से बात हुई है करमचारी से तो यहां पर महिला की माताजी भी है अच्छा मतलब से मिलने नहीं दिया तो एक और बात है आठ तारिक तक कुछ बच्चों के साथ उंच नीच हो जाती है तो क्या उस चीज़ का पुलिस प्रसासन जिम्मेदार होगा या नहीं हम इसके बात करने कोषिस करेंने आनकी सारश्याम जो प्रसुराल 20 इसे धांक करंए को करना सकते हैं तो यह वह कर सकते हैं और मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर भी छोड़ूंगा कि ताकि वह असानी से हमें कॉंटेक्ट कर सके और अपना पक्स भी रख सके क्योंकि एक तरफा कभी बात नहीं होती दोनों पक्सों की बात सुनी जाएगी